तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं यहाँ पर Sharpy light, par light, DMX smoke machine, मतलब कि जो हमारे सिस्टम को काफ़ी अच्छा खूबसूरत और जो देखने में अट्रैक्टिव दिखता है वो यहाँ पर डीजे में लाइटिंग के कारण ही होता है। तो अगर हम स्टार्टिंग में जो लाइट लेते हैं, जैसे कि शार्पी लाइट लेना चाहते हैं, पार लाइट लेना चाहते हैं, डीएमएक्स स्मोक, जो कि चार जो है काफ़ी मेन चीज़ होते हैं जो हम यहाँ पर सजाने में लगाते हैं, जो लाइटिंग में लगाते हैं। तो चार चीज़ जो अगर हम लगा लेते हैं तो हमारा जो सिस्टम का लुक है वो काफ़ी अच्छा देखने में लगेगा, लेकिन प्राइस भी थोड़ा सा यहाँ पर बजट भी आपको काफ़ी अच्छा बनाना पड़ता है। तो चलिए आज के वीडियो में यही हम बात करने वाले हैं। जैसे कि भाई का कमेंट आप देख सकते हैं, यहाँ पर आया हुआ है कमेंट, तो यहाँ पर हम इसका प्राइस डिटेल्स हम बात करने वाले हैं, जो कि आप देख ही सकते हैं कमेंट में। तो कमेंट हम नहीं पढ़ते हैं, फटाफट से बढ़ते हैं वीडियो के टॉपिक के ऊपर। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, सभी डिटेल्स बताने की कोशिश करूंगा, वीडियो को स्किप मत करिएगा। तो फिलहाल हम बात करते हैं पहले चार पीस शार्पी। तो यहाँ पर कम से कम जब आप स्टार्टिंग टाइम अगर मान लेते हैं, अगर आपके पास डीजे सिस्टम है, आप कभी भी चलाते हैं, वन ईयर टू ईयर, मतलब दो साल तीन साल कभी से भी चलाते हैं, अगर आप शार्पी लाइट लेने का प्लान कर रहे हैं तो कम से कम दो पेटी शार्पी लीजिए। जो कि भाई ने कमेंट जो है चार पीस शार्पी लाइट किया है तो काफ़ी अच्छा किया है, क्योंकि शार्पी जो है चार पीस ही लेना चाहिए अगर आप लेते हैं तो, क्योंकि दो पीस में अच्छा नहीं दिखता है। कम से कम चार पीस जब लगाते हैं तो टॉप के ऊपर आप लगा सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा दिखता है। या फिर आप राउंड में भी अगर चार लगाते हैं तो लगभग ठीक ठाक ही आपको जो है लुकिंग देखने को मिल जाता है, लेकिन दो आप लगाते हैं तो दो में लुकिंग उतना अच्छा नहीं आता है। तो उसके पॉइंट के ऊपर हम बात करते हैं, सीधा सीधा पॉइंट के ऊपर बात करते हैं कि इसका प्राइस क्या होगा और कौन सा हम शार्पी लेंगे, कौन सा ब्रांड का और कितना आर का रहेगा। तो यहाँ पर जो शार्पी रहेगा वो हम यहाँ पर लेने वाले हैं बीएसएम की तरफ से आने वाला टेन आर का शार्पी, जो कि बीएसएम का शार्पी जो है वो काफ़ी अच्छा और उसका जो लाइटिंग है, जो बीम है वो काफ़ी अच्छा और काफ़ी स्ट्रॉन्ग आपको निकलता देखने को मिल जाता है दूसरे ब्रांड के शार्पी के हिसाब से। और इसका प्राइस हम बात करते हैं तो एक पेटी का प्राइस, मतलब उसमें दो पीस शार्पी निकलेगा आपका एक पेटी में, तो दो पीस शार्पी का प्राइस आपको पड़ता है लगभग पचपन हज़ार से लेकर के सत्तावन हज़ार लगभग अप्रॉक्स। प्राइस थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, सभी मार्केट में अलग अलग प्राइस होते हैं। तो ये आपका B S M ten R का प्राइस सत्तावन हज़ार रुपया पेटी आपको पड़ जाता है, जिसमें से आपको दो शार्पी मिल जाता है फ्लाइट केस के साथ। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर पार लाइट, जो कि यहाँ पर भाई ने किया है आठ पीस पार लाइट। तो ये भी काफ़ी सही है। अगर हम देखेंगे, अगर एक सर्कुलर अगर गोल राउंड में अगर हम लगाते हैं तो लगभग आठ पीस पार लाइट प्लस चार पीस शार्पी अगर हम लगाते हैं तो लगभग जो है काफ़ी अच्छा आपको लुकिंग देखने को मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर पार लाइट जो है और भी आप ऐड कर सकते हैं, मतलब जितना ज़्यादा लाइट होता है उतना ही ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखता है। लेकिन अगर हम स्टार्टिंग करते हैं तो आठ पीस काफ़ी है। तो यहाँ पर आठ पीस पार लाइट का जो प्राइस है या फिर कितने वाट का रहेगा, कौन सा ब्रांड का रहेगा, तो यहाँ पर बाइसन का रहेगा और ये तीन वॉट में रहेगा, मतलब तीन what LED में आता है शार्प, सॉरी शार्पी नहीं, पार लाइट, और ये तीन वाट में रहेगा। और बाइसन की तरफ से आने वाला लाइट रहेगा आपका फाइबर वाला, जो कि काफ़ी अच्छा रोशनी उसका आपको देखने को मिल जाता है। और उसका जो प्राइस पड़ेगा वो एक पीस का प्राइस लगभग सत्रह सौ से लेकर के दो हज़ार, लेकिन मैंने इस वाले वीडियो में अट्ठारह सौ रुपये ऐड किया है। एक पीस यहाँ पर पार लाइट का प्राइस एक हज़ार आठ सौ रुपये। तो कुछ इस प्रकार से जो है आपका प्राइस लगने वाला है पार लाइट का। तीन वाट का आपका पार लाइट रहेगा और बाइसन का रहेगा। मैं आपको ब्रांड बता देता हूँ क्योंकि इस वाले पार लाइट का जो है काफ़ी अच्छा रोशनी आपको देखने को मिल जाता है, इसलिए मैं यहाँ पर पर्टिकुलर कोई एक अच्छा ब्रांड ले लिया हूँ इस वीडियो में। तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से आपका प्राइस रहेगा, जो कि आपको लगभग एक हज़ार आठ सौ रुपये यहाँ पर हमने ऐड किया है। टोटल प्राइस भी हम जोड़ेंगे कि प्राइस जो है कितना आ रहा है, कैलकुलेशन हम करने वाले हैं इस वीडियो में। यहाँ पर स्टान का हमने लिया है डी एम एक्स, यहाँ पर डी एम एक्स पाँच सौ बारह जो कि इसका मॉडल नंबर होता है, और ये स्टान कंपनी की तरफ से हम ले सकते हैं और भी अदर ब्रांड में भी जा सकते हैं, जो कि उसका प्राइस लगभग दो हज़ार पाँच सौ रुपये से लेकर के तीन हज़ार रुपये, या फिर और भी अच्छा ब्रांड में जाते हैं तो और भी आपको महंगा देखने को मिल जाता है, और या फिर दूसरा मॉडल में जाते हैं तो वो भी आपको अलग प्राइस रेंज में देखने को मिल जाता है। लेकिन हम जिस वाले डी एम एक्स के बारे में बात करें वो स्टान की तरफ से आने वाला डी एम एक्स पाँच सौ बारह, जो कि उसका प्राइस लगभग तीन हज़ार रुपये के आसपास में मार्केट में आपको मिल सकता है। प्राइस ऊपर नीचे हो सकता है, दो सौ चार सौ रुपये कम ज़्यादा हो सकता है। और यहाँ पर हम एक फॉग मशीन लेने वाले हैं, या फिर स्मोक मशीन भी हम बोल सकते हैं, फॉग मशीन भी बोल सकते हैं, जिससे कि हम धुआं निकालते हैं, मतलब धुआं निकलता है। वो मशीन हम लेने वाले हैं जो कि स्टान कंपनी की तरफ से होने वाला है, स्टान कंपनी की तरफ से होने वाला है। और स्मोक फॉग मशीन जो भी हम बोलेंगे, तो वो लगभग यहाँ पर बारह सौ वाट का कम से कम हम लेने वाले हैं। बारह सौ वाट का हम एक फॉग मशीन ले सकते हैं मीडियम बजट में, जो कि लगभग अराउंड चार हज़ार समथिंग आप पकड़ के चलिए, पाँच सौ सात सौ जो भी है वो थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा लग सकता है। और यहाँ पर इसमें बहुत सारे वॉटेज के ऊपर आते हैं, जो कि पंद्रह सौ वाट में भी आपको मिलेगा, दो हज़ार वाट में भी मिलेगा, लेकिन उसका प्राइस जो है वो बढ़ते जाता है। तो यहाँ पर बारह सौ वाट में अगर आप लेते हैं तो लगभग चार हज़ार रुपये अप्रॉक्स मैंने आपको बताया है। प्राइस थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो सकता है, मतलब कम तो नहीं लेकिन ज़्यादा हो सकता है। तो अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर चारों का, सभी का टोटल प्राइस कितना होगा, क्योंकि मैंने प्राइस लगभग चारों का बता ही दिया है अलग अलग, और कंपनी भी बता दिया है। यहाँ पर चार पीस शार्पी, मतलब कि चार पीस बोले तो यहाँ पर सिंगल सिंगल चार पीस, मतलब दो पेयर शार्पी, दो पेटी, दो पेटी शार्पी का price B S M ten R एक लाख चौदह हज़ार रुपये आपको यहाँ पर दो पेटी शार्पी का प्राइस पड़ने वाला है। आठ पीस पार लाइट का तीन वाट का, जो कि चौदह हज़ार चार सौ रुपये, और एक पीस डी एम एक्स पाँच सौ बारह कंट्रोलर का तीन हज़ार रुपये, और एक पीस स्मोक या फिर Fog Machine हम बोलेंगे उसके लिए यहाँ पर चार हज़ार मैंने ऐड किया है। तीन सौ वाट बढ़ा देते हैं, उसमें पंद्रह सौ वाट का लेते हैं तो लगभग पाँच हज़ार के आसपास में वो आपको मिल जाता है। तो यहाँ पर अगर आपके पास और अच्छा बजट है तो ज़्यादा वाट का ले सकते हैं, जिससे कि जो धुआं है वो और भी स्ट्रॉन्ग आपका निकलने वाला है। धुआं इसमें भी निकलेगा, नौ सौ वाट वाले में भी निकलेगा, बारह सौ वाट में भी निकलेगा, दो हज़ार वाट में भी निकलेगा, तीन हज़ार वाट वाले में भी निकलेगा, मतलब सभी में निकलता है धुआं। लेकिन जितना ज़्यादा वोल्टेज रहेगा उतना ज़्यादा ही स्ट्रांगली यहाँ पर आपको धुआं या फिर स्मोक आपको निकलता देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर जो हमने ऐड किया है उसका प्राइस लिस्ट अगर हम देखते हैं तो टोटल अमाउंट निकलता है एक लाख पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये। मतलब कि अगर हम अराउंड जोड़ते हैं तो लगभग एक लाख चालीस हज़ार का बजट हमें बनाना पड़ेगा। मतलब एक लाख चालीस हज़ार रुपये का आसपास जो है आप इतना सामान खरीद सकते हैं। जो हमारा शार्पी लाइट है उसमें ज़्यादा पैसा आपको लग जाता है, उसके लिए भी आप जो है मतलब आगे चल के आप यहाँ पर पायलट वगैरह जो है ले सकते हैं, उसमें भी आपको एक्स्ट्रा पैसा लग जाते हैं लगभग बीस से बाईस हज़ार के आसपास। तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही, जो भी मैंने आपको बताया प्राइस डिटेल्स बता दिया है। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, एंड वीडियो थोड़ा बहुत ज़्यादा लंबा हो ही गया है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।